Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों, आज हम लोग देख रहे हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक लिखित परीक्षा की एक विशेष न्यूज़। जैसा कि आप जानते ही हैं कि उत्तर प्रदेश में अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती होनी है। तो इस संबंध में पिछले काफ़ी दिनों से उत्तर प्रदेश में यूपी टेट 2017 का विवाद कोर्ट में चल रहा था। तो हाल ही में कल के दिन कोर्ट का विवाद समाप्त हो गया है, जिसमें कि सभी को दो अंक ग्रेस मार्क्स के रूप में दिए जाने की बात की गई थी और एक अंक तो पहले ही दिया जा चुका था। तो इस संबंध में आज काफ़ी इन्फॉर्मेशन निकल के ये आई है कि पीएनपी यानी कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी की जो सचिव हैं सुत्ता मैम, उनसे प्राप्त जानकारी के अनुसार अब जो परीक्षा है वो 20 मई तक करवा ली जाएगी, यानी कि 15 से 20 मई के बीच एग्ज़ाम हो जाएगा, ये नई परीक्षा तिथि होगी। तो ये एक बड़ी न्यूज़ है कि परीक्षा अब आगे एक महीने के अंदर हो जाएगी, पहली बात। दूसरी बात ये है कि अब ये जो करंट मतलब जो सिलेबस है, पेपर है, ये बदल के आएगा, यानी जो पहले पेपर छप चुका था वही आएगा या दूसरा आएगा। तो इस मामले पर एक जो बात आई है वो ये है कि सुत्ता मैम का कहना है कि पेपर बदलेगा या नहीं बदलेगा, ये गुप्त बात है, ये मामला संवेदनशील है और इसको उजागर नहीं किया जाएगा, मामला गुप्त रखा जाएगा। तो अब परीक्षार्थियों के मन में क्या है कि हम लोग उसको पेपर को चेंज माने या ना माने, तो सीधी सी बात है। देखिए, कोई भी उसमें जितने भी सब्जेक्ट हैं, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, मनोविज्ञान, जो भी हैं, तो उसका जो भी सिलेबस है या जो भी क्वेश्चन है, कितने भी बदल जाएं वे कहीं नहीं जाने वाले हैं, क्योंकि वे तो हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हिंदी का पेपर बदल जाए तो बदल जाए, क्योंकि अभी हम हम लोगों ने देखा तो है नहीं। लेकिन मेन बात जो है करंट अफेयर की, करंट अफेयर अगर बदल गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि करंट अफेयर करंट अफेयर अगर हाल ही का आ गया, मार्च महीने का आ गया या अप्रैल महीने का आ गया, तो प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि अड़सठ हज़ार पाँच सौ के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने जो भी करंट अफेयर पढ़ा है वो फरवरी तक का पढ़ा है। तो अब हमारी तरफ से आपको क्या सजेशन रहेगा? देखिए, हम लोग मान के चलते हैं कि अगर पेपर बदल गया तो फिर क्या होगा, तो करंट अफेयर बदलेगा। तो आप एक काम कर लीजिए, अगर आपको लगता है कि कहीं ना कहीं पेपर बदलेगा तो आप इस चैनल की, the GS platform YouTube channel की करंट अफेयर की प्लेलिस्ट में चले जाइए और वहाँ पर आपको हर दिन की करंट अफेयर की वीडियो मिल जाएगी, वो भी पीडीएफ सहित। आपको मार्च महीने के सभी दिनों की करंट अफेयर मिल जाएगी, आपको अप्रैल महीने के आज तक के जितने भी दिन हैं सभी दिनों की आपको करंट अफेयर विद पीडीएफ मिल जाएगी। तो आप अच्छी तरह से ईजिली आपको तैयार कर लीजिए, सभी वीडियो को देख लीजिए। तो ये आपके लिए क्या है, ये आपके लिए बोनस पॉइंट है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर आपको लगता है तो करंट अफेयर पढ़ लीजिए, ठीक है। और मुझे भी लगता है कि एक बार कम से कम अगर सभी वीडियोस देख लीजिए तो काफ़ी आपका कवर हो जाएगा। तो ये आपकी रही सॉल्यूशन। अगर पेपर बदलता भी है तो करंट अफेयर बदलेगा, और बदलेगा तो आपको क्या करना है, हमारी सभी वीडियो देख लीजिए। अब आगे बात करते हैं ठीक है। इनवैलिड मामले पर जो इनवैलिड रिजल्ट आया था उस पर सुत्ता मैम का कहना है कि वो जो कोर्ट ने निर्णय दिया है उसका हम सम्मान करेंगे, अभी उस पर हम कुछ नहीं कह सकते हैं। और जो उर्दू वाला मैटर था उस पर सुत्ता मैम का कहना है कि उर्दू मैटर में कोई भी अभी उर्दू विषय शामिल नहीं किया जाएगा, अभी ऐसी कोई सूचना नहीं है। और ग्रेस मार्क उन्हीं को मिलेंगे जिन्होंने अटैम्प्ट किए थे क्वेश्चन। तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ जब परीक्षा हो जाएगी तो कुछ स्टूडेंट्स का कहना है कि उसमें काफ़ी एक प्रश्न के काफ़ी उत्तर हो सकते हैं। तो इस पर भी बात हुई, इस पर निष्कर्ष ये निकला कि परीक्षा के बाद किसी भी एक प्रश्न के अगर चार उत्तर, दो उत्तर, तीन उत्तर आते हैं तो इस संबंध में एक ज्ञापन दिया जाएगा जिसमें सभी संभावित उत्तर दिए जाएंगे पीएनपी को, जिससे कि वो आंसर की में उन सभी को शामिल कर सके। तो ये एक अच्छी बात होगी जिससे कि मामला दोबारा कोर्ट में नहीं जाएगा। तो ये सब चीज़ें आज की वीडियो में मैंने आपको बताई। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने दो बड़ी बातें आपको बताई कि नई परीक्षा तिथि बीस मई तक संभावित है, बीस मई से पहले परीक्षा हो जाएगी। और दूसरी बात कि अगर सिलेबस बदलता है, क्योंकि वहाँ पर स्पष्ट नहीं कहा गया है कि सिलेबस बदलेगा या नहीं बदलेगा, लेकिन बाई चांस अगर बदल गया मान के चलते हैं, क्योंकि उस पर चांस नहीं लेना है आप सभी को, मतलब रिस्क नहीं लेना है। रिस्क क्यों नहीं लेना है? क्योंकि करंट अफेयर बहुत अधिक संख्या में पूछा जाएगा, क्वेश्चन सबसे ज़्यादा है करंट अफेयर के, इसलिए अगर आप एक बार भी हमारी वीडियो सभी देख लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। और अब तो वीडियो जो भी करंट अफेयर की बहुत ही रिफाइंड है, बहुत ही शुद्ध, बहुत ही अच्छी तरह से मतलब डिज़ाइन की गई और बहुत ही एक्सप्लेनेशन के साथ आपको मिल जाएगी। बस आप प्लेलिस्ट में जाइए और उसको देख लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।